भारत अलग अलग तरह के कल्चर और लोगों का देश है। अलग कल्चर के साथ आते हैं अलग अलग भाषाएं और साथ ही आता है उस कल्चर से जुड़ा हुआ अपना यूनिक खाना। और जब बात आती है महाराष्ट्र की, तो वड़ा पाव एक ऐसी डिश है जो यहाँ सबके दिलो जां में बसती है। लेकिन आजकल तो इस सिंपल से दिखने वाले वड़ा पाव के अंदर भी न जाने कितनी अलग अलग तरह की फिलिंग्स होती हैं, जिसमें से एक है चीज। अब भला चीज किसे पसंद नहीं? बस तो फिर नासिक की सड़कों से गुजरते हुए जब हमारा मन हुआ कुछ सस्ता और टेस्टी खाने का, तो हम निकल पड़े चीज पाव की तलाश में और हमें मिली ज्योति जी की ये छोटी सी दुकान, जहां आज वो हमें अपने हाथों से बने हुए चीज पाव खिलाएंगी। शुरुआत होती है पाव को ऐसे बीच से काटने से और इसी के साथ चीज की स्लाइस और थोड़ी सी पोटैटो फिलिंग बीच में लगाने से, और साथ ही लगाई जाती है इसमें हरी चटनी भी। वैसे वड़ा पाव या वड़ा चीज पाव की ये रेसिपी कोई इतनी मुश्किल तो होती नहीं है। अब तो इस बन को बस बेसन में कोट करने के बाद तलना बाकी रह गया है। तो ये लीजिए, बिना किसी करछी का प्रयोग किए ज्योति जी अपने हाथों से ही इन पाव को बेसन में कोट करेंगी और उसके बाद तेल में तलने को भी डाल देंगी। और इतना ही नहीं, हर पाव को तेल में डालने से लेकर तेल के अंदर पलटने तक और वहां से बाहर निकालने तक ये सारा काम ज्योति जी अपने हाथों से ही करती हैं।
तो आपका टाइमिंग क्या है ज्योति जी शॉप का?
अ, शाम अ, ये टाइमिंग पहले ऑनलाइन क्लास चालू थे बच्चों के, तो उस टाइम में सात बजे स्टार्ट करती थी तो शाम के सात बजते थे।
अच्छा।
अभी बच्चों की पढ़ाई सुबह का टाइमिंग देती हूँ, थोड़ा लेट हो जाता तो भी साढ़े आठ नौ तक आ जाते।
ओके। सुबह साढ़े आठ बजे आते हो और शाम को फिर सात बजे तक।
हाँ।
अच्छा।
जरा देखिए कैसे बिना अपने हाथों को जलाए ये एक एक करके सारे पाव को गरम-गरम तेल से बाहर निकाल रही हैं। पर हाँ, हम ये बिल्कुल नहीं चाहते कि आप ये देखकर अपने घर पे भी इसे दोहराने लगें, तो कृपया आप तेल से पाव को निकालने के लिए किसी करछी का इस्तेमाल ही करें। अब इन्हें सर्व करने के लिए ऐसे कट किया जाएगा। ऊपर से डाली जाएगी लहसुन वाली तीखी और सूखी चटनी, थोड़े से नमकीन सेव और हरी चटनी। अगर अभी भी किसी को तीखा थोड़ा कम लग रहा हो तो ये लीजिए, यहाँ दो हरी मिर्च साथ में भी दी जाती हैं। अब इस पाव को आप बारिश के मौसम में चाय के साथ खाना पसंद करते हैं या फिर अपने दोस्तों के साथ over a cup of coffee, ये आपकी चॉइस है। पर अगली वीडियो मिस ना हो जाए इसलिए we are foodies को फॉलो जरूर कर लेना। हम लौटेंगे जल्द एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए stay safe and stay healthy.